हेलो एवरीवन, सभी का welcome करते हैं Y T your English tutor पे। 26 जुलाई का ये बहुत ही प्यारा सा एडिटोरियल है The Hindu का, फर्स्ट एडिटोरियल आज का, इसको आज पढ़ेंगे। बहुत सारे बच्चे रिक्वेस्ट करते हैं कि सर साइंटिफिक थीम के आर्टिकल्स लाया करो, तो आज आपके सामने है बेहतरीन सा मेडिकल साइंस पर लिखा हुआ आर्टिकल, Welcome Development इसका टाइटल है। ये आर्टिकल आपको बताता है कि आजकल कुछ नई तरह की स्टडी शुरू हो गई हैं जिसमें ह्यूमंस को सब्जेक्ट बना करके उन पे वायरस छोड़ा जाता है और ताकि उस वायरस का इलाज ढूंढा जाए। तो ये स्टडीज़ कितना आगे बढ़ गई हैं और इंडिया में इनका क्या प्रॉस्पेक्ट्स है। चलिए शुरू करते हैं अपने क्विज़ के साथ में आर्टिकल को। बहुत सारी चीज़ें मैं आपसे शेयर करूंगा during the class, grammar, vocab, spelling के क्वेश्चंस, हर चीज़ को आपको क्लास के लास्ट में इस क्विज़ पे अप्लाई करना है। सॉल्यूशंस आपको तभी करवाएंगे at the end of the class. मन से सीखो, आठ में से आठ आपको मार्क्स मिलने चाहिए। चलिए आइए कुछ नया सीखते हैं। आज का क्विज थोड़ा सा मुश्किल बनाया मैंने, मेंस लेवल का, सब लोग ट्राई ज़रूर से देना। कह रहा है जी Welcome Development. देखिए डेवलपमेंट का मतलब होता है विकास, सबको पता है ना, हिंदी में इसको डेवलपमेंट बोल देते हो आप, सही प्रोनाउंसिएशन होता है इसका डेवलपमेंट। लेकिन डेवलपमेंट वर्ड का विकास के अलावा, ग्रोथ के अलावा एक और मीनिंग भी होता है, इसको बोलते हैं घटनाक्रम, कोई नई अपडेट, किसी मामले में नई, अ, इम्प्रूवमेंट, है ना। कह रहा है जी एक ऐसी अपडेट आई है, एक नया घटनाक्रम आया है, डेवलपमेंट हुई है, जो बड़ी welcome है, जिसका सभी स्वागत करेंगे। अच्छा, किसकी बात हो रही है? बात हो रही है on the I C M R and controlled human infection studies. बात की जा रही है भारत की इस एजेंसी की, Indian Council of Medical Research की, और इस एजेंसी को मिलने वाले इस लाइसेंस की, जिस लाइसेंस का नाम होता है C H I S, controlled human infection studies. अब ये डिटेल में आपको बताएंगे स्टडीज़ क्या होती हैं ना, आगे इंटरेस्टिंग है आर्टिकल पूरा। शुरू करेंगे टाइटल पैराग्राफ से। कह रहा है जी robust institutional mechanisms must be in place for human challenge studies. कह रहा है जी बहुत सारे रोबस्ट जो है ना इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म होने चाहिए। मैकेनिज्म का मतलब होता है सिस्टम, इंस्टीट्यूशनल का मतलब होता है ऑर्गेनाइज्ड। ऐसा नहीं है एक आदमी चला रहा है कोई सिस्टम बना करके, पूरा एक इंस्टीट्यूशन हो, एम्प्लॉयज़ हो उसमें, एक हायरार्की हो, इस तरह से एक रोबस्ट सा मजबूत सा हमें मैकेनिज्म चाहिए जो मस्ट हो इन प्लेस। इन प्लेस का मतलब है अपनी जगह पे काम कर रहा हो, रखा हुआ हो, इन प्लेस हो। और किसके लिए? इस नए तरह, तरह के एक्सपेरिमेंट्स के लिए, ह्यूमन चैलेंज स्टडीज़ के लिए। ये स्टडीज़ काफ़ी डेंजरस हैं, इसमें एथिकल चैलेंजेस भी बहुत मिलेंगे, एक्सप्लॉयटेशन का भी बहुत पॉसिबिलिटी होता है, लोगों की मौत भी हो सकती है अगर आप इसमें लापरवाही बरतें। तो अगर इंडिया में करवाना ही है तो आपको इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म बड़ा रोबस्ट बनाना होगा, करप्शन बिल्कुल भी ना हो, लापरवाही जिसमें बिल्कुल भी ना हो। मैकेनिज्म यानी सिस्टम जो है ये आपका सब्जेक्ट है। वर्ब है इसकी मस्ट बी, मस्ट यहाँ पे आपकी मॉडल वर्ब है। मॉडल वर्ब अपने बाद हमेशा वर्ब की बेस फॉर्म लेगी, और अगर कोई वर्ब की बेस फॉर्म ना आ रही हो, और अगर कोई वर्ब की बेस फॉर्म ना आ रही हो, उस केस में मॉडल अपने बाद बी को ले लेती है। इतना तो जानते हैं ना बेसिक्स में। वर्ब आ रही हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आ रही हो तो मॉडल अपने बाद चुपचाप बी को ले लेगी। रोबस्ट का मतलब होता है मजबूत, strong, sturdy, well built. Institutional का मतलब हो गया ऑर्गेनाइजेशनल, औपचारिक बोल सकते हैं इसको, है ना, फॉर्मल बोल सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, आर्टिकल की सारी वोकेबलरी आपसे शेयर करेंगे। ज़्यादा वोकैब इसमें नहीं है, ग्रामर है अच्छी खासी, और सेंटेंस स्ट्रक्चर तो खूब ही अच्छी है। एक लाइक और एक शेयर क्लास को ज़रूर से दें, और हाँ उसी के साथ में साथ जिन स्टूडेंट्स को एग्जाम्स की तैयारी के लिए मॉक टेस्ट पैकेज की ज़रूरत है तो टेस्ट बुक की सेल एक्टिव हो चुकी है मॉक टेस्ट पासिस पे दो दिनों के लिए, आप इसका फ़ायदा ले सकते हैं। इस सेल में आपको वन ईयर का मॉक टेस्ट पास मिल रहा है टू सिक्सटी नाइन रुपीज़ के मामूली से प्राइस पे, जिसमें आपके सात सौ से ज़्यादा एग्जाम्स के सत्तर हज़ार मॉक टेस्ट इंक्लूडेड हैं। इसमें एसएससी, बैंकिंग, रेलवेज, डिफेंस सभी के मॉक टेस्ट आ जाएंगे। एक ही पास लेना है आपको, अलग-अलग नहीं लेने हैं। इसी मॉक टेस्ट पास को आप अपग्रेडेड वर्जन में, प्रो वर्जन में थ्री फिफ्टी नाइन में भी बाय कर सकते हैं, जिसमें आपको प्रीवियस ईयर पेपर्स भी मिल जाएंगे सभी एग्जाम्स के in the form of mock test. तो अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से नॉर्मल या प्रो वर्जन को आप चूज़ करें। कमेंट सेक्शन में लिंक रखा हुआ है। नॉर्मल मॉक टेस्ट पास आपको दिखाएगा टू एटी फोर रुपीज़ का। जैसे ही कोड अप्लाई करेंगे आप वाई टी टेन, ये पास घट के हो जाएगा टू सिक्सटी नाइन का। इसी तरीके से प्रो वर्जन आपको थ्री सेवेंटी नाइन का दिखाएगा, मगर आपको कोड अप्लाई करना है Y T ten and your reduce price would be three fifty nine rupees. Sale का लिंक कमेंट सेक्शन में रखा है। If you need the pass, this is the right time. चलिए वोकैब शीट है अपनी आज की, छब्बीस जुलाई का आर्टिकल है, Welcome Development. पांच वर्ड्स लेकर के आया हूँ आपके लिए, चार नए हैं एक पुराना है, सॉरी चार पुराने हैं एक नया है, उल्टा बोल दिया। वायरलेंट से शुरू करेंगे, थोड़ा सा इसको अपने मैं जूम इन कर देता हूँ। देखिए वायरलेंट बना है वायरस से, वायरस से। और मुझे बताओ वायरस की जो वायरुलेंस होती है, चलो उसको भी छोड़ो, वायरस कैसा होता है? अच्छा होता है, फ़ायदेमंद होता है, नुकसानदेह होता है? भाई वायरस तो जनरली बीमारी फैलाते हैं ना, फ़ायदेमंद वायरस कौन सा होगा? तो वायरस के अंदर जहरीलापन आपको मिलेगा, पॉइजन मिलेगा, कुछ ऐसी हार्म मिलेगी जिससे आपको नुकसान पहुंचे। वायरुलेंट हर वो चीज़ है जो नुकसानदेह है, या तो वो एक्सट्रीमली पॉइजनस है, या तो वो बहुत जहरीली है, या फिर वो ऐसी चीज़ है जो बहुत हार्श है, बहुत कड़ी है। अब इस बात को समझने के लिए ऐसा समझो, कोई वायरस भी वायरुलेंट हो सकता है और किसी आदमी की जहरीली बात है ना, वो भी वायरुलेंट हो सकती है। किसी आदमी ने आपको कुछ ऐसी बात बोल दी जो बहुत चुभने वाली है, आप बोल सकते हैं your statement seems virulent.
A very virulent form of the disease has appeared in Africa. एक बहुत ही जहरीली फॉर्म जो है, हार्मफुल फॉर्म जो है, रूप जो है इस बीमारी का, डिसीज़ का, अपीयर हुआ है, उभर के आया है अफ्रीका नाम के कॉन्टिनेंट में। यहाँ पे वायरुलेंट बहुत पॉइजनस होने की बात कर रहा है किसी चीज़ के। और अगर दूसरे तरीके से यूज़ करना चाहे तो आप बोल सकते हैं China is a virulent critic of the American sanctions on Iran. China एक कटा, कड़ा क्रिटिक है, वायरुलेंट आलोचक है अमेरिका के प्रतिबंधों का, सैंक्शंस का ईरान पे। वायरुलेंट के सभी सिनोनिम्स हैं, ये वर्ड बहुत दिनों बाद आया, आप इसको आर्टिकल में आज देखेंगे। सिनोनिम्स भी देख लेना थोड़े से। परनीशियस बहुत बार आपने सुना होगा, देखा होगा आर्टिकल्स में, नॉक्शियस भी आपने बहुत बार देखा होगा। नेक्स्ट वर्ड अपना आज का मायर्ड। ये वर्ड बना है मायर से, और ये जो मायर वर्ड है ना, एक्चुअल में पूरा वर्ड होता है वो क्वैग मायर। सुना हुआ ना आपने वर्ड, आर्टिकल जो मेरे साथ पढ़ते हैं। क्वैग मायर का मतलब होता है जी मार्श यानी दलदल। अब मुझे बताओ, जो चीज़ दलदल में है, क्वैग मायर में है, उसको मायर्ड बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते? बिल्कुल बोल सकते हैं। तो इसका मायर्ड वर्ड का मतलब ही होता है फंसा हुआ, जैसे दलदल में कोई चीज़ फंसी हुई हो। अब ज़रूरी नहीं है दलदल में फंसोगे तभी मायर्ड वर्ड का यूज़ करना है। कोई आदमी कर्जे में फंसा हुआ है तो that person is mired in debt. कोई आदमी गरीबी में फंसा हुआ है तो that person is mired in poverty. The world economy is mired in the COVID nineteen induced recession. पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था फंसी हुई है एक ऐसे रिसेशन में, इन द रिसेशन जो कोविड नाइन्टीन इंड्यूस्ड है, कोविड नाइन्टीन की वजह से जिसका इंडक्शन हुआ है, वो रिसेशन जो कोविड नाइन्टीन की वजह से शुरू हुआ है। इंड्यूस करना, किसी चीज़ की शुरुआत करना है ना, भड़काना। चलिए इसको इंटेंगल्ड भी बोलते हैं, फंसे हुए, फंसी हुई चीज़ को। You will see this word in the article today, mired. अगला वर्ड है जी रिपरकशन। ये वर्ड सबको आता होगा, बहुत बार ये आता है आर्टिकल्स में अपने। ध्यान ये देना है इसकी स्पेलिंग पे। स्पेलिंग क्या है जी? रिपर, रिपर, फिर लिखिए कशन, ठीक है, रिपर कशन। आज के स्पेलिंग वाले जो है क्वेश्चन में ये मैंने आपसे स्पेलिंग पूछी हुई है, खुद लिख करके देख लो, नहीं तो दिमाग में सोचो स्पेलिंग को। रिपर और कशन में तोड़ दोगे तो रिपरकशन बन जाएगा। इसका मतलब होता है बैड कॉन्सिक्वेंसेस, किसी चीज़ के दुष्परिणाम। इम्प्लीकेशन भी बोल सकते हैं इसको, रेमिफिकेशन भी बोल सकते हैं, बैड कॉन्सिक्वेंस बोल सकते हैं और साइड इफेक्ट्स भी बोल सकते हैं। COVID nineteen lockdowns have brought in severe economic repercussions for Sri Lanka. Covid nineteen के लॉकडाउन जो हैं वो लेकर के आए हैं, ब्रॉट इन किया है उन्होंने। ब्रॉट इन करना, किसी चीज़ को इंट्रोड्यूस करना, लेकर के आना। बहुत ही ख़राब सीवियर आर्थिक दुष्परिणामों को, इकोनॉमिक रेपरकशंस को श्रीलंका नाम के इस देश के लिए। चलिए ये वर्ड हो गया आपका, आर्टिकल में आएगा। अगला वर्ड है वेल वर्स्ड। बहुत दिनों बाद, बहुत दिनों बाद क्या पहली बार ही लिखा शायद ये। वेल वर्स्ड का मतलब होता है वेल इन्फॉर्म्ड या वेल रेड। ऐसा आदमी जो किसी चीज़ के बारे में अच्छे से जानता हो तो आप बोलेंगे this person is well versed in this thing, है ना। अगर आप इकोनॉमिक्स के बारे में अच्छे से जानते हैं तो मैं बोल सकता हूँ you are well versed in economics. People well versed in the string theory expect to find the God equation by the end of the decade. People जो वेल वर्स्ड हैं, जो वेल इन्फॉर्म्ड हैं या वेल रेड हैं स्ट्रिंग थ्योरी नाम की थ्योरी के, ऐसे लोग जो इस थ्योरी के अच्छे जानकार हैं, वो एक्सपेक्ट करते हैं कि वो गॉड इक्वेशन को एंड ऑफ द डेकेड, इस दशक के अंत तक खोज लेंगे। गॉड इक्वेशन क्या थी आप पढ़ना इसके बारे में, मजा आएगा आपको। आइंस्टीन का वो ड्रीम था जो वो पूरा नहीं कर पाए, गॉड इक्वेशन को खोजना था उनको, ठीक है। चलिए, वेल वर्स्ड आप समझ गए, जानकार किसी चीज़ का, स्कॉलरली बोल सकते हैं इसको। लास्ट वर्ड है अपना आज का एक्सपीडिएट या एक्सपीडिएट, एक्सपीडाइट बोलते हैं इसको, एक्सपीडिएट भी बोल सकते हैं, ए यहाँ पे एक्स्ट्रा भी लग सकता है। दोनों ही स्पेलिंग्स इस वर्ड की सही हैं। सेकंड स्पेलिंग जो है पुरानी है, नई वाली ये वाली है। एक्सपीडिएट या एक्सपीडाइट का मतलब होता है चीज़ों को तेज़ बनाना, स्पीड अप करना, फास्ट करना, लेकिन कुशलता के साथ में। जल्दबाजी करना दो तरीके से हो सकती है, एक में आप काम आधा अधूरा छोड़ देंगे, खराब काम करेंगे, वो अलग तरह की जल्दबाजी है। इसमें जल्दबाजी करते हैं लेकिन कुशलता बनी रहती है आपकी। We need to produce more vaccines to expedite vaccination against the virus. हमें ज़रूरत है और वैक्सीन्स की ताकि हम जल्द कर सकें, तेज़ बना सकें वैक्सीनेशन को वायरस के खिलाफ। ये सारे सिनोनिम हैं किसी चीज़ को तेज़ करने के। लास्ट वाला जो आप फ्रेजल वर्ब देख रहे हैं ना, रश थ्रू, ये भी जल्दबाजी के लिए यूज़ होता है लेकिन नेगेटिव सेंस में। जब आप आधा काम करते हैं और आधा काम छोड़ देते हैं, नेगेटिव सेंस में जल्दबाजी करते हैं तो रश थ्रू। जब आप पूरी कुशलता के साथ में किसी काम को तेज़ तरीके से करते हैं तब आप एक्सपीडिएट या एक्सपेडाइट। ये चीज़ें थोड़ी अंदर घुस के पढ़नी पड़ेंगी, नहीं तो क्लोज टेस्ट में आप सोचते रह जाओगे ज़िंदगी भर कि यहाँ पे रश थ्रू क्यों नहीं लगा, एक्सपीडिएट क्यों लगा। दोनों का अलग मीनिंग है ना भाई, जल्दबाजी अलग अलग टाइप की है। चलिए पाँच वर्ड्स हो गए डिटेल में, अब आ जाओ आर्टिकल पे। एक छोटी सी टिप यहाँ पे आपको दे देता हूँ, मैंने इस पर क्वेश्चन भी बनाया आज मैंने क्विज में। एक्सपीडिएट और एक्सपीडाइट वर्ड का एक्सपीडिएंट वर्ड से कोई कनेक्शन नहीं है, स्पेलिंग मैंने आपके सामने लिख दी है। एक्सपीडिएंट का मतलब होता है जो व्यवहारिक हो, जो वक्त की नज़ाकत के हिसाब से सही हो, ठीक है। एक्सपीडिएंट, कंफ्यूज मत करना इन आपस में इन दोनों वर्ड्स को। चलिए अब आ जाओ आर्टिकल पे, एक समरी आपको दे किस बारे में लिखा हुआ पता लगे। देखिए आपने सुना होगा वैक्सीन से पहले ट्रायल्स होते हैं, बनाने से पहले। पहले एनिमल स्टडीज़ होती हैं, फिर एनिमल ट्रायल्स होते हैं, चूहों पे, बंदरों पे उस जो है एक्सपेरिमेंटल वैक्सीन को लगाते हैं, फिर जो है लास्ट स्टेजेस में ह्यूमंस पे ट्रायल होते हैं। अब ये ट्रायल्स आपने सुना होगा बहुत कंट्रोवर्शियल होते हैं क्योंकि इसमें लोगों की जान जाने का खतरा होता है। अगर आपकी वैक्सीन अच्छे से नहीं बनी है, है ना, तो वो जिनके आपने लगाई है ना ह्यूमंस के, उनकी डेथ्स भी हो सकती हैं। अब देखो इससे भी एक स्टेप आगे आ गया मेडिकल साइंस। ये जो ट्रायल्स फ्रायल्स तो करने हैं ना, इससे पहले एक दूसरे तरह के ट्रायल्स भी होते हैं जिसको हम बोलते हैं ह्यूमन चैलेंज स्टडीज़, जो अभी तक इंडिया में नहीं हो रहे थे और अब इंडिया में इसको करने का मिल गया है लाइसेंस। इसमें क्या करते हैं, इसमें कोई वैक्सीन नहीं लगाएँगे। इसमें अगर कोविड नाइन्टीन का ट्रायल करना है तो कुछ लोगों को कोविड नाइन्टीन का वायरस हेल्दी लोगों को जानबूझ करके उनकी बॉडी में डालेंगे और एक्सपेक्ट करेंगे कि इनकी मौत ना हो और इनको एक ऑब्जर्वेशनल एनवायरनमेंट में रखा जाए और ये कैसे रिकवर करते हैं, इनकी बॉडी को ऑब्जर्व करके कुछ दवा निकाली जाए। बहुत सोच समझ के किए जाते हैं, बहुत एहतियात के साथ में, इनमें डेथ्स इतनी होती नहीं है, लेकिन बहुत रिस्की है ये। हमारा आर्टिकल कह रहा है कि अब आईसीएमआर को लाइसेंस मिल गया ये करने का। इंडिया में करप्शन और बैड जो है वर्किंग प्रोसीजर की वजह से ये ट्रायल्स बहुत बदनाम नहीं होने चाहिए। हमें इनको अच्छे तरीके से कराना है। वेलकमिंग मूव है मेडिकल साइंस के फील्ड में, लेकिन इंडिया के लिए हम कंसर्न हैं यहाँ पे इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म अगर अच्छा होगा तभी ये ट्रायल्स जो हैं कुशलता के साथ में करवाए जा सकेंगे। तो ये पूरा आर्टिकल लिखा गया है सी एच आई एस पे, ह्यूमन चैलेंज स्टडीज़ पे। शुरू करें। टोन आया की वेलकमिंग और साथ में कंसर्न्ड। कह रहे जी with the bioethics unit of the Indian Council of Medical Research और ICMR placing a consensus policy statement on CHIS controlled human infection studies for comments. India has taken the first step in clearing the deck for such studies to be undertaken here. देखो सेंटेंस जब भी विद से शुरू हो तो इसका मतलब होता है के साथ ही, या लिख देता हूँ, है ना, क्लास रेगुलर लोगे तो ये चीज़ें समझ में आएंगी। कह रहे जी विद यानी के साथ ही। अच्छा किस चीज़ के साथ भाई? बायो, बायोएथिक्स जो यूनिट है, बायोएथिक्स क्या होता है? एथिक्स मतलब हमारे मूल्य और बायो का मतलब है बायोलॉजी। तो बायोलॉजी को लेकर के हमारे जो मूल्य हैं, हमारे जो प्रिंसिपल या सिद्धांत हैं। कह रहे हैं जी हमारी जो बायोएथिक्स यूनिट है भारत सरकार की इस एजेंसी की, आईसीएमआर जिसका नाम है, कह रहे हैं इस एजेंसी के, इस यूनिट के प्लेस करने के या रखने के एक कंसेंसस पॉलिसी स्टेटमेंट को, ऐसी पॉलिसी स्टेटमेंट जो कंसेंसस से बनी है, आईसीएमआर के सभी मेंबर्स की आम सहमति से बनी है, और ये स्टेटमेंट है सी एच आई एस नाम के इस नए टाइप के ट्रायल्स पे। और ये प्लेस क्या कहाँ रखा गया इनको? इस स्टेटमेंट को रखा गया है कमेंट्स के लिए, पब्लिक डोमेन में सबकी राय के लिए। कह रहे जी आईसीएमआर के कमेंट्स मांगने के साथ ही अपनी पॉलिसी पे। हुआ क्या? हुआ ये कि इंडिया ने ले लिया है पहला कदम, India has taken the first step, और किस काम में? क्लियर करने में डेक को, रास्ते को साफ करने में। और किस चीज़ के लिए? ऐसी खतरनाक स्टडीज़ को अंडरटेक किए जाने के लिए, इनको कैरी आउट या अंजाम दिए जाने के लिए यहाँ भारत में। तो आईसीएमआर के सभी जो है मेंबर्स ने, सेक्रेटरीज ने, बोर्ड मेंबर्स ने मिल करके एक पॉलिसी स्टेटमेंट बनाई कि इंडिया में सी एच आई एस कैसे होगा, और इस स्टेटमेंट को अपनी वेबसाइट पे डाल दिया। सबसे पूछा है भारतीयों से कि ये सही है गलत है आपके हिसाब से। कह रहे जी जैसे ही ये काम हुआ ना, इसके साथ ही भारत ने पहला स्टेप ले लिया है कि हम रास्ता साफ करें ऐसी स्टडीज़ को भारत में करवाने का। अब साल, दो साल, पाँच साल में ये स्टेटमेंट अप्रूव होगी, दस साल बाद आप देखेंगे भारत में ये ट्रायल जो है होने भी शुरू हो जाएंगे। कॉन्टेक्स्ट समझ में आ गया? सेंटेंस का सब्जेक्ट है इंडिया, हैज़ टेकन मतलब ले लिया है, और क्या ले लिया है? पहला कदम, the first step. Has taken जो है इंडिया की वर्ब है। क्लियर डेक, डेक करना यानी किसी चीज़ का रास्ता साफ करना।
क्लियर द डेक करना, किसी चीज़ का रास्ता साफ करना, किसी काम को करने का इंतजाम करना, उस काम को ऑर्गेनाइज करना। अब ध्यान रखें इसके लिए बहुत सारी ईडियम्स हैं जो मिलती जुलती हैं इस जो है ईडियम से। लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, pave the way for something, pave the way for something, ये इसकी सिनोनिमस ईडियम है। और इसकी एक बिल्कुल उल-, उल्टी ईडियम है, किसी चीज़ के रास्ते में टांग फंसाना। यहाँ तो रास्ता साफ कर दिया आपने, उल्टा क्या होगा, टांग फंसाना। तो टांग फंसाने के लिए ईडियम है हमारे पास to put, put spoke in the wheel, wheel of something. Spoke मतलब छड़ी, व्हील मतलब पहिया। चलते हुए पहिए में छड़ी घुसा रहे हो तो मतलब क्या कर रहे हो, फटे में टांग अड़ा रहे हो ना, किसी काम को आगे बढ़ने से रोक रहे हो। तो ये ईडियम इसकी सिनोनिमस है और ये ईडियम इसकी उल्टी है। अब आज के क्विज में मैंने पूछी हुई है तो कंफ्यूज मत होना, मीनिंग आपको बता दिए हैं। पेव द वे करना मतलब किसी का रास्ता साफ करना, क्लियर द डेक मतलब किसी का रास्ता साफ करना। आगे क्या हुआ जी, आगे ये हुआ जी C H I S, also called human challenge studies, where healthy volunteers are intentionally exposed to a disease causing microbe in a highly controlled and monitored environment, has been carried out for hundreds of years. कह रहे जो सी एच एस आई नाम की स्टडी है ये, जिसको हम ह्यूमन चैलेंज स्टडीज़ भी बोलते हैं, जिसकी फुल फॉर्म है कंट्रोल्ड ह्यूमन इन्फेक्शन स्टडीज़। कह रहे जी जहाँ पे स्वस्थ वॉलंटियर्स को, स्वस्थ जो है लोगों को, वॉलंटियर कौन होते हैं, जो सामने से खुद अपनी वॉल्यूशन लेके आते हैं, अपनी इच्छा से किसी चीज़ में भाग लेते हैं, जो है अपना पार्टिसिपेशन देते हैं। कह रहे हैं जहाँ पे स्वस्थ भागीदारों को इंटेंशनली एक्सपोज किया जाता है पैसिव वॉइस में, दे आर एक्सपोज्ड, और किसके सामने, डिसीज़ को कोज करने वाले छोटे-छोटे माइक्रोब्स के सामने, पैथोजेंस के सामने, बैक्टीरिया और वायरस के सामने। और कहाँ पे ये सारा काम होता है एक लेबोरेटरी में, इन अ हाईली कंट्रोल्ड और मॉनिटर्ड एनवायरनमेंट में। कह रहे ये जो सी आई एच एस नाम के जो खतरनाक से एक्सपेरिमेंट है ना, ये कैरी आउट हुए हैं हंड्रेड्स ऑफ ईयर से, पिछले सैकड़ों सालों से। और इसका एग्जाम्पल क्या है जी, इसका एग्जाम्पल है an example being the yellow fever study in the early ninety nineties to establish that mosquitoes transmit the virus. और कह रहा है इसका एक एग्जाम्पल होते हुए है वो येलो फीवर की स्टडी, वो येलो फीवर जो आप समझते हैं ना, येलो फीवर बीमारी है कोई, येलो फीवर नाम की बीमारी पे वो वाली रिसर्च जो अर्ली 1900 में हुई थी, ताकि इस्टेब्लिश किया जा सके इस चीज़ को कि जो मच्छर हैं, मॉस्किटो हैं, वही ट्रांसमिट करते हैं येलो फीवर के वायरस को। आगे बात समझ में? तो ये इसका एक बहुत पुराना एग्जाम्पल है, आज से सौ सवा सौ साल पुराना, सी एच आई एस का। सी आई एच एस आपका सब्जेक्ट है, वर्ब है इसकी हैज़ बीन कैरिड आउट, पीछे एस लगा हुआ है तो ये मत सोच लेना ये प्लूरल होगा, एस का मतलब है यहाँ पे स्टडीज़, समझ पा रहे हो, ये स्टडी समझ लो, है ना। तो ये प्लूरल नहीं है, ये एस जो है वही वाला है, एड्स, मम्स, रिकेट्स करवाए हुए ना आपको ऐसे वर्ड्स जिनके लास्ट में एस आता है लेकिन वो सिंगुलर होते हैं, तो ये वही वाला सी एच आई एस है। वर्ब है हैज़ बीन कैरिड आउट। वॉलंटियर्स की वर्ब है are exposed. When you are expose to something, आपको उस चीज़ के सामने खुला छोड़ दिया जाता है। इन वॉलंटियर्स को इन बैक्टीरिया और वायरसेस के सामने एक्सपोज किया जाता है। चलिए और आगे बढ़ते हैं।
आगे कह रहा है जी, typically a less virulent strain of the microbe is used to study less deadly diseases that have proven drugs for treatment. कह रहा है ऐसे ये स्टडी नहीं हो जाती। आमतौर पे टिपिकली एक लेस वायरुलेंट स्ट्रेन होती है ना, जो वायरस का ऐसा स्ट्रेन, ऐसा रूप जो कम वायरुलेंट हो, जो कम ज़्यादा जहरीला, ज़्यादा जहरीला ना हो। और कह रहा है किसी भी माइक्रोब का, किसी भी जीवाणु का, चाहे वायरस हो चाहे बैक्टीरियम हो, कह रहा है टिपिकली ऐसी चीज़ को यूज़ किया जाता है स्टडी करने के लिए कम डेडली डिसीजेस को, कम मारक बीमारियों को, और वही बीमारियाँ जिनकी प्रूवन ड्रग्स हैं, जिनकी ड्रग्स जो हैं साबित हो चुकी हैं, हमारे पास ऑलरेडी हैं ट्रीटमेंट के लिए। ठीक है, तो ये स्टडी वाला जो है ना, सी एच आई एस से आप स्टडी करते हैं जनरली, ट्रीटमेंट व्रीटमेंट सब ढूंढ रखी है, अब उस बीमारी के अंदर और घुसना चाह रहे हो तो फिर आप सी एच आई एस करवा लो, किसी हेल्दी आदमी के अंदर वायरस घुसा के उसको लैब में चेक करो। स्ट्रेन जो है आपका सब्जेक्ट है, इज यूज इसकी वर्ब है, दैट की वर्ब है हैव, दैट आया डिसीजेस के लिए, डिसीजेज प्लूरल है तो दैट की वर्ब भी प्लूरल है। रिलेटिव प्रोनाउन जहाँ भी दिख जाए हु विच दैट, उसके एंटीसीडेंट को ढूंढ करके वर्ब से मैच करवाया करो, अंडरस्टैंडिंग ऐसे ही बनेगी। प्लूरल एंटीसीडेंट है तो प्लूरल वर्ब है, है ना। चलिए यहाँ पे ग्रामर का कॉन्सेप्ट है, मैं थोड़ा सा आपको हिंट देता हूँ, ये जब पैराग्राफ पूरा करेंगे फिर इस कॉन्सेप्ट पे वापस आते हैं। हिंट ये है कि यहाँ पे प्रूवन क्यों लिखा है, यहाँ पे प्रूव्ड क्यों नहीं लिखा? भाई वर्ब की थर्ड फॉर्म तो प्रूव्ड भी होती है, हैव प्रूव्ड ऐसा लिख दूँ तो, चलो सोचो अपने दिमाग से कि कॉन्सेप्ट आपको आता ही नहीं आता, करवा चुके हैं आपको पहले, फिर कभी जो है डिटेल में भी करवाएँगे। आगे करें, दे आर ऑफन या more often undertaken on small small number of volunteers to understand the various facets of infection. कह रहे हैं जी अक्सर इनको अंडरटेक किया जाता है इन स्टडीज़ को एक छोटे से नंबर ऑफ वॉलंटियर्स पे, ताकि समझा जा सके, अंडरस्टैंड किया जा सके अलग अलग पहलुओं को, एस्पेक्ट्स को, डायमेंशंस या फेसेट्स को, और किसके, ऑफ इन्फेक्शन एंड डिसीज, किसी भी इन्फेक्शन और किसी भी बीमारी के, and occasionally to accelerate the development process of a medical intervention. और कभी-कभी इनको अंडरटेक किया जाता है ओकेजनली, भाई अक्सर तो किया जाता है ऐसे, है ना, थोड़े से लोगों को, 15-20 लोगों को दे दिया, और कह रहा है कभी-कभी ये किया भी जाता है ताकि एक्सेलरेट किया जा सके, एक्सपीडाइट किया जा सके, क्विकन किया जा सके डेवलपमेंट को किसी मेडिकल इंटरवेंशन की प्रोसेस के। मेडिकल इंटरवेंशन मतलब मेडिकल ट्रीटमेंट, तो किसी ट्रीटमेंट के विकास को, डेवलपमेंट को करवाने के लिए भी इनको कभी-कभी जो है, अ, सी एच आई एस को करवाया जाता है। दे आया है सी एच आई एस के लिए, इसकी वर्ब है are undertaken. When you undertake something, आप उस चीज़ को अपने जिम्मे लेते हैं या उस चीज़ को अंजाम देते हैं। पैसिव वॉइस लगा हुआ है, आर प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म। एक्सेलरेट करना, चीज़ों को स्पीड अप करना, क्विकन करना, फास्टन करना, वही वाला वर्ड है एक्सपीडाइट या एक्सपीडिएट।
कह रहे जी आगे, when used as part of vaccine development, these studies are initiated only when safely and immune responses of the candidate vaccines are known through early phases of clinical testing. कह रहे जब यूज़ किया जाए इनको एक हिस्से के तौर पे, पार्ट के तौर पे, वैक्सीन डेवलपमेंट के, वैक्सीन को बनाए जाने की प्रोसेस के, कह रहे जब ऐसे यूज़ होती है ना study, when used in this way, तो होता क्या है? कह रहे जी उस केस में ये स्टडी जो है इनिशिएट की जाती हैं सिर्फ तभी, ओनली when, जब सेफ्टी और इम्यून रिस्पॉन्स जो है, सुरक्षा और रोग प्रतिरोधक क्षमता का जो रिस्पॉन्स जो है कैंडिडेट वैक्सीन्स का, ऐसी वैक्सीन जो अभी कैंडिडेट हैं आपकी, जिनको अभी आपको फाइनलाइज करना बाकी है, कह रहा है वो जाने जा चुके हैं, आर नोन है अर्ली फेजेस के जरिए क्लिनिकल टेस्टिंग के। तो अगर वैक्सीन फैक्सीन ना बनी हो तो उस केस में कम से कम कोई कच्ची वैक्सीन तो होती है इनके पास, तभी इस ट्रायल को करवाते हैं। नहीं तो फिर वो पंद्रह लोगों को वायरस दिया, अब उनकी हालत बिगड़ गई, कर लो स्टडी, क्या स्टडी करोगे, पंद्रह दिन में मर गए बेचारे। तो थोड़ी कच्ची पक्की वैक्सीन होती है तभी इस जो है ना ट्रायल को करते हैं, कम से कम वो तो होनी चाहिए। स्टडीज़ की वो है आर इनिशिएटेड, रिस्पॉन्सेज की वो है आर नॉन। ढंग से सेंटेंस समझा रहा हूँ, कहानी की तरह समझो, ये ऐसा कुछ किसी ने बकबक नहीं की हुई, हर लाइन के पीछे कुछ मीनिंग है उसका, कुछ बताना चाह रहा है वो आपको। और चाहूँ तो मैं यहाँ से क्वेश्चन भी बना सकता हूँ, ऐसी बीमारियाँ जिनकी वैक्सीन नहीं बनी हुई है उनके लिए सी एच आई एस करवाने की क्या शर्त होनी चाहिए। तो शर्त यही होगी कि उन सेफ्टी और इम्यून रिस्पॉन्स जो है वो जाना गया हो कैंडिडेट वैक्सीन्स का, तभी सी एच आई एस करवाया जाता है, है ना। तो पूरा मीनिंग निकाला करो ताकि आप कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन सोल्व कर सको। आगे कह रहा है जी importantly, importantly human challenge studies are not done as an alternative to phase three efficacy trials but to help select the best candidate for testing in a conventional phase three clinical trial. कह रहा है जी इंपॉर्टेंट बात इससे भी ये है कि ये जो स्टडीज़ हैं एच सी एस या एच सी आई एस, कह रहे ये नहीं करवाई जाती हैं एक विकल्प के तौर पे, ऑल्टरनेटिव के तौर पे। ऑल्टरनेटिव क्या होता है? विकल्प, चॉइस। और किसका ऑल्टरनेटिव? फेज़ थ्री के एफिकेसी ट्रायल्स का। फेज़ थ्री ट्रायल्स वो होते हैं जो ह्यूमंस पे करवाए जाते हैं किसी वैक्सीन के। पहले चूहों के लगा दी, कुत्तों के लगा दी, बंदरों के लगा दी, चिंपांजी के लगा दी, फिर आदमी का नंबर है। कह रहा है जी ये उसका विकल्प नहीं है ये वाला ट्रायल, ये वो, वो ट्रायल तो होगा ही होगा। कह रहा है उसके विकल्प के तौर पे नहीं होती, बल्कि होती हैं ये हेल्प करने के लिए ताकि आप सेलेक्ट कर सकें सबसे अच्छे बेस्ट कैंडिडेट को फेज़ थ्री की टेस्टिंग के लिए, कन्वेंशनल फेज़ थ्री के ट्रायल की टेस्टिंग के लिए। तो पहले एच सी आई एस होगी, फिर उसके बाद उनमें से जो बच्चे या जो लड़के जवान यंग नौजवान जो हैं, लड़के लड़कियां जिन्होंने वायरस को झेल लिया, उनके ऊपर फेज़ थ्री का वैक्सीन का ट्रायल करते हैं। स्टडीज़ की वो है आर नॉट डन। ऑल्टरनेटिव का मतलब होता है विकल्प। When you are an alternative something तो आप उस चीज़ के विकल्प होते हैं। ऑल्टरनेटिव वर्ड को ऑल्टरनेट वर्ड से कंफ्यूज नहीं करना है। ऑल्टरनेट का मतलब होता है एक एक छोड़ छोड़ के, जैसे आप एक एक दिन छोड़ के इंग्लिश पढ़ो, मंडे को पढ़ो, वेंसडे को पढ़ो, फ्राइडे को पढ़ो, संडे को पढ़ो, तो you are studying English on alternate days.
समझ गए? और ऑल्टरनेटिव क्या है? आपका कोई विकल्प, भाई मेरे पास कोई चॉइस नहीं बची, I have no alternatives left, है ना। तो दोनों अलग वर्ड्स हैं, आम बोलचाल में यूज होते हैं। कह रहा है जी phase three clinical trials that follow human challenge studies often require fewer volunteers, speeding up the development process. कह रहे हैं जब एच सी आई एस को फेज़ थ्री से पहले करवाते हैं और बेस्ट कैंडिडेट को इसके जरिए चूज़ करते हैं फेज़ थ्री के लिए, तो फिर फेज़ थ्री का जो ट्रायल होता है ना, जो फॉलो करता है इन स्टडीज़ को, जो इनके बाद इस तरीके से होता है, अक्सर उसमें रिक्वायरमेंट होती है, दे रिक्वायर बहुत ही कम वॉलंटियर्स की, बहुत ही कम नौजवानों की, और ये सारा काम होता है स्पीड अप करते हुए, एक्सेलरेट करते हुए वैक्सीन की डेवलपमेंट की प्रोसेस को। तो पहले दस हज़ार इंसानों को आपको वैक्सीन देनी थी फेज़ थ्री में, फिर उनकी चेकिंग करनी थी, तो आप इससे पहले एच सी आई एस करवा लो पचास लोगों का, और उसमें से पच्चीस लोग पकड़ लो और उन पर फेज़ थ्री कर लो। पच्चीस लोगों पे फटाफट आपका एक्सपेरिमेंट हो जाएगा, दो महीने में तीन महीने में आपकी वैक्सीन जो है क्लियर हो जाएगी। तो इस तरीके से प्रोसेस को स्पीड अप कर देते हैं। चलिए, क्लिनिकल ट्रायल्स आपका सब्जेक्ट है, क्लिनिकल ट्रायल्स आपका सब्जेक्ट है, और रिक्वायर इसकी वर्ब है, रिक्वायर इसकी, जस्ट अ मिनट, ठीक है, ये थोड़ा मार्क करना रह गया था तो मैंने अभी कर दिया आपके सामने। हम्म, दैट आई इन ट्रायल्स के लिए, तो दैट की वर्ब है फॉलो, ट्रायल्स प्लूरल है तो दैट की वर्ब भी प्लूरल है। कह रहे जी आगे, in the last fifty years C H I studies have been carried out with thousands to accelerate vaccine development against typhoid and cholera. कह रहे पिछले पचास सालों में अगर देख लो तो ये स्टडीज जो हैं सी एच आई स्टडीज़, जो इंडिया में तो नहीं होती हैं, बाहर कहीं होती होंगी, कह रहे ये स्टडीज़ जो हैं कैरिड आउट हुई हैं, इन स्टडीज़ को करवाया गया है, अंजाम दिया गया है थाउजेंड्स के साथ में, हज़ारों लोगों के साथ में। और क्यों? ताकि तेज़ बनाया जा सके, एक्सेलरेट किया जा सके वैक्सीन को विकसित करने की प्रक्रिया को, डेवलपमेंट को, टाइफॉइड और कोलेरा यानी हैजा की, हैजा के लिए। स्टडीज़ की वो है have been carried out, passive voice लगा हुआ है, कैरी आउट करना, किसी चीज़ को अंजाम देना। चलिए और आगे बढ़ते हैं। कह रहा है जी during the COVID nineteen pandemic the Imperial College London use thirty six volunteers to study facets of SARS C O V two infection. कह रहा पुरानी बात मत करो भले, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की बात कर लो, जो लंदन का मशहूर कॉलेज है Imperial College of London, Indian भी जाते हैं ना तो इसी कॉलेज से पढ़ने की कोशिश करते हैं सब जो मेडिकल साइंस पढ़ते हैं। कह रहे लंदन का जो मशहूर कॉलेज है मेडिकल साइंस का, इसने भी इस्तेमाल किया छत्तीस वॉलंटियर्स को ताकि स्टडी किया जा सके फेसेट्स यानी पहलुओं को, एस्पेक्ट्स को कोरोना वायरस के, SARS C O V two virus के। तो इंपीरियल कॉलेज की वर्ब है, लंदन की वर्ब है यूज्ड। कह रहे in twenty twenty the World Health Organization या W H O approved using C H I S for accelerating COVID nineteen vaccine development. कह रहे जी दो हज़ार बीस में भी डब्ल्यू एच ओ ने अप्रूव कर दिया, सहमति या हामी दे दी यूज़ करने की C H I S studies को, ताकि एक्सेलरेट किया जा सके, तेज बनाया जा सके वैक्सीन की डेवलपमेंट को कोविड नाइन्टीन की वुहान वायरस की, है ना। तो डब्ल्यू एच ओ ने भी बोला कि ये वायरस जो आया चाइना से, इसकी वैक्सीन को तेज़ बनाने के लिए आप जो है सी एच आई एस को शुरू कर सकते हैं, जो जो जहाँ जहाँ करना चाहे। डब्ल्यू एच ओ की वर्ब है अप्रूव्ड। चलिए फर्स्ट पैराग्राफ पूरा हो गया। सी एच आई एस की आपको खूबियाँ बताई गई हैं और इनकी हिस्ट्री के बारे में बताया गया है, पिछले पचास सौ सालों से कैसे कैसे हो रही हैं। नेक्स्ट पैराग्राफ में बताया जाएगा कि अब इंडिया का नंबर है और इंडिया इन, इन वैक्सीन्स इन जो है ट्रायल्स के जरिए क्या क्या चीज़ें कर सकता है। ग्रामर कॉन्सेप्ट ऊपर रह गया, फटाफट उसको देख लेते हैं। कॉन्सेप्ट ये है कि यहाँ पे प्रूव्ड क्यों नहीं लिखा गया था, और बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है ये। देखो प्रूव का मतलब होता है साबित करना, प्रूव्ड का मतलब है साबित किया, प्रूव्ड थर्ड फॉर्म है वर्ब की, इसका मतलब भी होता है साबित किया परफेक्ट टेंस में। लेकिन प्रूवन जो है ना, प्रूवन ये पास्ट पार्टिसिपल एडजेक्टिव है। वर्ब की थर्ड फॉर्म तब लगानी है जब वर्ब की ज़रूरत हो, और प्रूवन जो है एडजेक्टिव तब लगाना है जब किसी अवस्था यानी स्टेट की ज़रूरत हो। दोनों आपस में इंटरचेंजेबली यूज़ नहीं हो सकते। यूज़ करके दिखा देता हूँ आपको मैं क्वेश्चन बना करके। द थ्योरी हैज़ प्रूव्ड या proven the existence of black holes. Theory ने साबित कर दिया है एग्जिस्टेंस को ब्लैक होल्स की। अब ये बताओ हैज़ के बाद क्या लगे, एडजेक्टिव लगे या वर्ब की थर्ड फॉर्म लगे? देखो थ्योरी ने प्रूव किया है, कुछ काम करके दिखाया है थ्योरी ने, वर्ब की जरूरत है यहाँ पे। आप प्रूव कर रहे हो ना भाई, तो हैज़ प्रूवन या हैज़ प्रूव्ड, इस केस में हैज़ प्रूव्ड लिखना पड़ेगा। जब काम हो रहा हो, वर्ब की बात हो रही हो, वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए हो, तो प्रूव्ड का इस्तेमाल करना है। अब दूसरा वाला सेंटेंस देखो, the existence of black holes is proven या प्रूव्ड। जो एग्जिस्टेंस है ब्लैक होल्स की वो पहले से ही साबित है। Existence is correct, existence is true, existence is false, existence is misleading, existence is proven. Adjective की जरूरत है यहाँ पे, पैसिव वॉइस नहीं बनाया गया यहाँ पे इज प्लस में प्रूवन लगा के। अगर पैसिव वॉइस बनाया होता तो फिर यहाँ लिखा होता is proven by NASA, is proven by Newton, is proven by Albert Einstein, है ना, through his theory of relativity. ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पैसिव वॉइस नहीं है भैया, is helping verb main verb बनी हुई है और एक एडजेक्टिव की जरूरत है, है ना, एग्जिस्टेंस इज प्रूवन। तो जब आपको एडजेक्टिव की ज़रूरत हो, कुछ काम ना हो रहा हो, तब वर्ब की ये वाली फॉर्म को यूज़ करना है, और जब वर्ब की ज़रूरत हो तब वर्ब की थर्ड फॉर्म को प्रूव्ड को यूज़ करना है। इसीलिए यहाँ पे प्रूवन लिखा गया है। कह रहा है जी वो डिसीजेज जिनकी प्रूवन ड्रग्स हैं, जिनकी साबित हो चुकी दवाइयाँ हैं ट्रीटमेंट के लिए। ड्रग्स कौन सी वाली? प्रूवन ड्रग्स। कॉन्सेप्ट समझ में आ गया? अब आपका सवाल ये होना चाहिए सर ऐसी और वर्ब्स भी हैं क्या? एक तो हमने याद कर ली, जी हाँ ऐसी और भी वर्ब्स हैं, चार मैंने लिख दी हैं, बाकी बेसिक्स में आपको आठ दस वर्ब्स करवाई हुई हैं। मेल्ट, मेल्टेड, मेल्टेड और मॉल्टन। मेल्ट का मतलब है पिघलना, मॉल्टन का मतलब है पिघला हुआ, सिंक का मतलब है डूबना, संकन का मतलब है डूबा हुआ, गेट का मतलब पाना, गोटन का मतलब है पाया हुआ, शेव का मतलब है शेव कर देना, शेवन का मतलब है शेव हुआ हुआ।
The man with shaved या शेवन हेड वॉज मिसिंग. आदमी जो शेव्ड हेड के साथ में था या शेवन हेड के साथ में था, जिसका सर मुंडा हुआ था, वो गायब है, वो मिसिंग है। हेड के लिए एक एडजेक्टिव चाहिए, शेवन एडजेक्टिव लगेगा, शेव्ड नहीं लग सकता। समझ पा रहे हो कि नहीं पा रहे हो मेरी बात को? मैन कौन सा था? शेवन हेड वाला, सर मुंडे हुए सर वाला। तो मुंडे हुए की बात हो रही है, हेड के लिए एडजेक्टिव चाहिए तो शेवन लगा दूंगा। लेकिन दूसरा सेंटेंस देखो, the man had had shaved और shaven his head before going into surgery. आदमी ने शेव कर दिया था अपने सर को, मुंडवा लिया था अपना सर सर्जरी करवाने से पहले। आई बात समझ में? शेव किया था, यहाँ पे काम हुआ है, सर्जरी में गया था बाद में, पहले सर को मुंडवाया, यहाँ पे लिखेंगे द मैन हैड शेव्ड। कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनके अभी भी समझ में नहीं आ रहा होगा, उनके बेसिक्स बहुत कमज़ोर हैं, वर्ब और एडजेक्टिव के बीच का डिफरेंस आप नहीं कर पा रहे हैं, तो बेसिक्स आपको करने होंगे। होम पेज पे प्लेलिस्ट रखी हुई है कंप्लीट ग्रामर की। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस संडे को एक सेशन करेंगे, एडिटोरियल्स कैसे पढ़ें और अपना बेस कैसे बिल्ड करें। एक क्लास तो मैं उस पर ऑलरेडी कर चुका हूँ, अब थोड़े नए सिलेबस के हिसाब से आपको पाँच दस मिनट की क्लास मिलेगी ऑन दिस संडे। कह रहा there are several ethical challenges with human challenge studies which require well trained and robust systems in place. कह रहा जी बहुत सारे मॉरल या एथिकल चैलेंजेस हैं इन ट्रायल्स के साथ में या इन स्टडीज़ के साथ में, एच सी आई एस के साथ में, जो कि रिक्वायर करते हैं, जिनको ज़रूरत होती है वेल ट्रेंड या वेल वर्स्ड, बहुत अच्छे से एक्सपर्ट और रोबस्ट सिस्टम की, जो अपनी प्लेस पे हो, जो बिल्कुल सही जगह पे रखा हुआ हो। चैलेंजेस की वर्ब है आर, क्लोज शुरू हुआ देयर से, वर्ब का देयर से कोई कनेक्शन नहीं है। चैलेंजेस लिखा हुआ है तो वर्ब आर है, अगर चैलेंज लिखा होता तो वर्ब is हो जाती। समझ पा रहे हैं ना, वर्ब यहाँ है, सब्जेक्ट यहाँ है, इन दोनों का आपस में कनेक्शन बना हुआ है। विच आया है स्टडीज़ के लिए, विच की वर्ब है प्लूरल, स्टडीज़ प्लूरल, तो वर्ब को भी प्लूरल रखा गया है। कह रहा है जी while collaboration in institutions and scientist well versed in conducting such studies are a must, navigating the ethical minefield is a challenge. कह रहे जी जहाँ कोलैबोरेशन जो है, आपसी सहयोग जो है इंस्टीट्यूशंस के साथ में, अलग-अलग संस्थाओं के साथ में, और जो साइंटिस्ट हैं, जो वैज्ञानिक हैं, और कौन से वैज्ञानिक भाई, वो वैज्ञानिक जो वेल वर्स्ड हैं, जो अच्छे से जानकार हैं ऐसी स्टडीज़ को कंडक्ट करने में। कह रहे जहाँ ये दोनों चीज़ें आर ए मस्ट, ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ें हैं, होनी ही चाहिए। वहीं पे क्या ज़रूरी है, कह रहे वहीं पे नेविगेट करना, गुजर के निकलना या गुजर जाना एथिकल माइन फील्ड से, वो भी अपने आप में एक चैलेंज है। माइन फील्ड क्या होता है, ऐसा फील्ड जिसपे लैंड माइंस बिछी हुई हों, कदम कदम पे मौत हो, हर जगह पे खतरा हो। एथिकल माइन फील्ड का मतलब है जी एथिक्स के मूल्यों का जो माइन फील्ड है, जहाँ पे कुछ भी गलत पाँव आपने रखा, किसी मूल्य को, किसी एथिक को, किसी मॉरल को आपने ख़राब कर दिया, किसी का नुकसान कर दिया, इस तरह का आपने कुछ काम किया जिससे लोगों को नुकसान हो। तो कह रहे हैं वहीं पे इस पूरी स्टडी को करवाने में जो एथिकल माइनफील्ड है, मूल्यों का जो सिद्धांतों का जो माइनफील्ड है, वो भी अपने आप में एक चैलेंज है, उसको भी नेविगेट करना आपको आना चाहिए। कोलैबोरेशंस एंड साइंटिस्ट दोनों अपनी जगह हैं, सब्जेक्ट के तौर पे वर्ब है आर, नेविगेटिंग जीरंड है, वर्ब के आईएनजी फॉर्म, वर्ब है इज. कह रहे हैं several clinical trials including those by or involving the ICMR have been mired in ethical violations such as human papillo papilloma virus या HPV vaccine trial in Andhra Pradesh in 2010। कह रहा है हमारी हिस्ट्री भी ख़राब है, बहुत सारे क्लिनिकल ट्रायल्स रहे हैं हमारे जिसमें वो वाले शामिल हैं जिसको या तो आईसीएमआर ने करवाया है या आईसीएमआर जो है उससे जुड़ा हुआ था, इन्वॉल्व था। कह रहा है ऐसे कई ट्रायल्स जो है ना, ये वाले नहीं, एच सी I S नहीं, और दूसरे वाले, कह रहे हैं और दूसरे कई ऐसे जो ट्रायल्स हैं वो मायर्ड हैं, वो आज भी फंसे हुए हैं एथिकल वायलेशंस में, एथिक्स को लेकर के उल्लंघनों में, जैसे कि H P V vaccine trial जो आंध्र प्रदेश में हुआ था सन 2010 में। तो हमारी हिस्ट्री थोड़ी सी रिस्की है इस मामले में। क्लिनिकल ट्रायल्स आपका सब्जेक्ट है, एच जो है have been mired इसकी वर्ब है। मायर्ड होना, एंटेंगल्ड होना, फ्रोजन होना, स्टक होना, कहीं पे फंसा हुआ होना, जैसे आप दलदल में फंसे होते हो। कह रहा the ethical challenges while conducting C H I S are of a higher magnitude, the scope for misuse vast and the repercussion severe. कह रहा है ये तो छोटे वाले ट्रायल्स है जिसमें हम फंस गए, अब जो एथिकल ट्रायल्स या चैलेंजेस हैं जो सी एच आई एस को करवाने में आएँगे उनका लेवल, उनका मैग्नीट्यूड तो और भी बड़ा है। छोटे वाले हमसे नहीं संभले, अब तो और बड़े वाले आ गए हैं, इनमें तो और ज़्यादा रिस्क है और इनका स्कोप जो है मिसयूज़ का बहुत बड़ा है, वास्ट है, और इनके जो रेपरकशंस हैं, इनके जो दुष्परिणाम हैं वो और ज़्यादा सीवियर हैं, बहुत ज़्यादा ख़राब है। समझ में आया सेंटेंस? चैलेंजेस की वर्ब है आर, स्कोप की वर्ब है आर, रेपरकशंस की वर्ब है आर, हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब जो भी बोले इसको एक बार लिखा गया है, बाकी जगह हटा दिया गया है। टेक्निकली ये सेंटेंस गलत है क्योंकि सेकंड वाले केस में स्कोप के बाद में आर वर्ब नहीं बन सकती, यहाँ पे इज लिखना पड़ेगा। समझ पाए ना बात को? चैलेंजेस आर ठीक है, रेपरकशंस आर ठीक है, ये आर दोनों जगह फिट हो गया, लेकिन स्कोप के साथ फिट नहीं होगा। तो ये गलती आर्टिकल के राइटर ने कर दी, यहाँ पे इज को लगाना चाहिए ही था। रेपरकशंस मतलब दुष्परिणाम, स्पेलिंग देख लेना इसकी, आज के क्विज में आपसे पूछी गई है। कह रहा है जी there is potential for misuse, ये तो हो गया, ये वाला पूरा हो गया। कह रहा है there is potential for exploitation given the monetary dimension involving volunteers. कह रहा है जी पोटेंशियल भी है एक्सप्लॉयटेशन की, उत्पीड़न की या गलत फायदा उठाए जाने की, एक जो है पोटेंशियल मतलब लाइकलीहुड। कह रहा है जी देखते हुए उस मॉनेटरी डायमेंशन को, उस पैसे वाले एस्पेक्ट को, पहलू को जिसमें वॉलंटियर इन्वॉल्व हैं, वॉलंटियर्स इन्वॉल्व हैं। हेल्दी आदमी कोई ऐसे नहीं आएगा ट्रायल के अंदर देशभक्ति के लिए, अपनी बॉडी को जान दांव पे लगा के आएगा तो उसको लाखों रुपए देने होंगे। तो एक्सप्लॉयटेशन की भी बहुत पोटेंशियल है, लाखों की जगह किसी को हज़ारों में आपने पकड़ लिया जिसको पैसे की ज़रूरत थी। पोटेंशियल की वो है is. Dimension मतलब पहलू या फेसेट या एस्पेक्ट। कह रहा है जी should it becomes a reality India must use C H I S only to study diseases with safe and effective treatment. कह रहा है अगर हमें लाइसेंस मिल भी गया ना पूरा फाइनल वाला, अगर ये चीज़ रियलिटी बन भी गई तो इंडिया को यूज़ करना चाहिए हमारे इन सी एच आई एस को महज स्टडी करने के लिए उन बीमारियों को जिनकी सेफ और इफेक्टिव ट्रीटमेंट हमारे पास है, ताकि हम कोई रिस्क ना लें। हमारे यहाँ पे करप्शन बहुत है, उल्टे सीधे काम खूब होते हैं, तो हमारे तो ये ट्रायल उसी बीमारी पे करवाना चाहिए जिसका इलाज हंड्रेड परसेंट डॉक्टर्स के पास हर केस में हो। चलिए सेंटेंस आप समझ गए होंगे, फर्स्ट कंडीशनल ऑल्टरनेटिव फॉर्म में लिखा हुआ है और सेंटेंस में एक एरर भी है। इट आपका सब्जेक्ट है, शुड बिकम इसकी वर्ब है, इंडिया आपका सब्जेक्ट है, मस्ट यूज इसकी वर्ब है। एरर को ढूंढो, क्लास के लास्ट में आपको यहाँ पे एरर को बता देता हूँ। कह रहा है using C H I S to study novel microbes या disease with limited medical intervention should wait till Indian scientist gain expertise and robust institutional structures and mechanisms are in place. कह रहा है सी एच आई एस को जो यूज़ करने का काम है नए नए नोवल माइक्रोब्स या डिसीज़ को, नई बीमारी को जिसके बारे में आपको कुछ पता ही नहीं है। कह रहा है और कैसे लिमिटेड मेडिकल जिसका इंटरवेंशन है, जिसमें ज़्यादा कुछ इलाज इलाज भी नहीं आता करना। कह रहा है जी ऐसे सी एच आई एस को इंडिया में अगर यूज़ करना है ना ऐसी चीज़ों पे, तो इन चीज़ों को वेट करना होगा आपको। और कब तक वेट करना है? जब तक हमारे भारतीय साइंटिस्ट जो हैं उनको एक्सपर्टीज़ ना आ जाए और हमारा एक रोबस्ट सा स्ट्रक्चर और मैकेनिज्म जो है अपनी जगह पे प्लेस ना हो जाए। यूजिंग आपका सब्जेक्ट है, शुड वेट इसकी वर्ब है, साइंटिस्ट की वर्ब है गेन, स्ट्रक्चर्स एंड मैकेनिज्म्स की वर्ब है आर। चलिए इंटरेस्टिंग आर्टिकल था, मेरे को बड़े अच्छे लगते हैं ऐसे आर्टिकल्स, कुछ नया पता लगा ना आपको। अब जल्दी से आ जाओ आज के क्विज पे। क्विज से पहले इस कॉन्सेप्ट को भी देख लो। फर्स्ट कंडीशनल जो है, इफ प्लस में वर्ब की बेस फॉर्म, मॉडल प्लस में वर्ब की बेस फॉर्म। फर्स्ट कंडीशनल की नॉर्मल फॉर्म को आप एक अलग फॉर्म में चेंज कर सकते हैं शुड को लगा करके। प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ और ये भी बताऊंगा इसमें एरर कहाँ पे मिलती है। आपका सेंटेंस ये है, if we drive fast we will be able to catch the train. अगर हम ड्राइव फास्ट करें, तेज़ गाड़ी चलाएं, तो हम ट्रेन को पकड़ पाएंगे। फर्स्ट कंडीशनल है ना, अगर ऐसा हो तो ऐसा हो जाए, बारिश आ जाए तो ये हो जाए, बारिश ना आए तो ये हो जाए, एग्जाम पास हो जाए तो ये हो जाए। तो अगर हम ड्राइव फास्ट करें तो हम ट्रेन को पकड़ सकते हैं। आपको अगर इसको ऑल्टरनेटिव फॉर्म में चेंज करना है तो आपको क्या करना है, आपको इफ़ को निकालना है और इसकी जगह पे शुड रख देना है। ठीक है, बस ये बन गई ऑल्टरनेटिव फॉर्म। अब सेकंड वाला सेंटेंस करके देखो इसी तरीके से, if the government reduces taxes economy may grow faster. अगर सरकार टैक्सेस को रिड्यूस कर देती है तो इकॉनमी और तेज़ी से ग्रो कर सकती है।
फर्स्ट कंडीशनल है। ऑल्टरनेटिव फॉर्म बनाने के लिए क्या करना है? शुड को यहाँ से उठाओ, इफ की जगह रख दो। लेकिन ये सेंटेंस दूसरी बार जब आपने बनाया तो गलत है। क्यों गलत है भाई? ध्यान देना है, शुड को लगा दिया है। अब आपकी जो वर्ब है शुड के बाद वाली, देखो वर्ब भले ही आपने शुरू में रखी है लेकिन है तो इसी क्लोज की ना। तो शुड जब मॉडल वर्ब आ चुकी है तो इसकी वर्ब जो मेन वर्ब आएगी ना वो वर्ब की बेस फॉर्म में होगी। तो वी के हिसाब से तो फास्ट बेस फॉर्म आपने लगाई रखी थी, लेकिन द गवर्नमेंट के हिसाब से बेस फॉर्म आपने रिड्यूसेस लिखी हुई है जो कि बनानी पड़ेगी रिड्यूस। समझ पाए मेरी बात को? फर्स्ट कंडीशन में चेंज करोगे तो वर्ब को बेस फॉर्म में चेंज कर देना है। अगर सिंगुलर वर्ब आ रही है तो पीछे का एस I S निकाल देना है। तो अगर इस फॉर्मूला को यहाँ अपनाए करें ना तो शुड इट बिकम्स जो है गलत हो जाएगा, आपको लिखना चाहिए शुड इट बिकम. चलिए, ये एरर The Hindu में नहीं थी, मैंने जानबूझ करके डाली है, कितने लोग पकड़ पाए। अब आ जाओ आर्टिकल के क्विज पे। फर्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है क्या लॉजिक है सी एच आई एस को कम मारक बीमारियों के लिए करवाने का, ज़्यादा डेडली के लिए क्यों नहीं करवाते हैं, कम डेडली के लिए क्यों करवाते हैं। पांच आपको ऑप्शन दिए गए हैं, अपनी समझ से अपने विवेक से एक ऑप्शन को चूज करो, मीनिंग निकालो पांचों का, ठीक है। फर्स्ट कमेंट में आंसर मैंने डाल दिया है, हिंट भी डाल दूंगा आज, मुश्किल है ना थोड़ा, मेरे आंसर से अपने वाले को मैच करो। बस आपको हिंदी में जानना है कि इनमें से कौन सा वो रीजन है जिसकी वजह से सी एच आई एस को खतरनाक एड्स जैसी बीमारियों के लिए कभी नहीं करवाया जाता। सेकंड पे आ जाओ, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट ऐसी है पांचों में से जो कमजोर करती है इस आर्ग्यूमेंट को जो फेवर में है सी एच आई एस को करवाने के। इन चारों पांचों में से कौन सी ऐसी स्टेटमेंट है जो सच हो जाए तो कोई भी देश सी एच आई एस को करवाए ही ना। समझ गए मेरी बात को, भावना समझ रहे हो ना? अब भावना समझ गए तो मीनिंग निकाल लो, सही मीनिंग निकाल के सही ऑप्शन को चूज करो। आपको क्या लगता है कहाँ पे सी एच आई एस जो है जिस स्टेटमेंट से बहुत कमजोर पड़ रहा है वो स्टेटमेंट निकालो, फर्स्ट कमेंट में मेरे आंसर से उसको मैच कर लेना। थर्ड पे आ जाओ, करेक्ट स्पेलिंग पूछी है रेपरकशन की, आज जिसकी गलत हो गई तो बस आपके कान नहीं है मेरे हाथ में, एक भी बच्चे गलत नहीं होनी चाहिए आज। अच्छे से स्पेलिंग आपको करवाई है आर्टिकल में बार बार, रेपरकशन की दुष्परिणाम की सही स्पेलिंग को चूज करो। चौथा वन वर्ड है, ऐसा आदमी जो अच्छे से जानकार हो किसी फील्ड में तो उसको क्या बोलते हैं, तो वन वर्ड आपको करवाया था। पांचवें में एक्सपीडियंट, एक्सपीडियंट वर्ड का सिनोनिम आपसे पूछा है। ये एक्सपीडाइट नहीं है या एक्सपीडिएट नहीं है, ये एक्सपीडियंट है, अलग वाला वर्ड है, इसका सिनोनिम आपको बताना है। छठवें में ईडियम है clear the deck for something. चार आपको दूसरी ईडियम दी गई है, बताना है इससे कौन सी ईडियम मेल खाएगी, है ना, इसका मीनिंग किस ईडियम से निकलेगा। सातवें आठवें में दो एरर्स हैं, पहली एरर आपको मिलेगी फर्स्ट कंडीशनल की ऑल्टरनेटिव फॉर्म की वजह से, और सेकंड एरर आपको मिल सकती है आ, हमारे वो वाले कॉन्सेप्ट में, गॉट गॉटन मेल्ट मॉल्टन, है ना, संक संकन, वो वाला जो कॉन्सेप्ट है उसके हिसाब से निकालनी है। चलिए आठों क्वेश्चन के आंसर फर्स्ट कमेंट में वीडियो के नीचे जाके चेक करो, आउट ऑफ एट कितने मार्क्स मिले जरूर से बताना। नेक्स्ट क्लास में आपसे मुलाकात लेंगे, क्लास को एक लाइक और एक शेयर जरूर से दें।